तुर्की में हजारों घर तबाह हो गए, लोग बर्बाद हो गए, किसी का कोई अपना चला गया, तो किसी के लिए रोने वाला कोई बचा ही नहीं, जैसे जैसे मलबे हट रहे हैं, तस्वीरें नई नई सामने आ रही हैं, गवाही दे रही हैं जिन्दगी की, कि कैसा भी आ जाए, जिसे बचना होता है, वो बच ही जाता है, चमतकार, मुस्कुराहट, निडरता, ऐसी कई तस्वीरें बच्चों की सामने आई हैं, जिन्हें पता भी नहीं चला कि हुआ क्या, ऐसी ही एक तस्वीर सामने आई, यकीन मानिये, ये चमतकार से कम नहीं, एक सो अठाइस घंटे, सुनेंगे तो वाकई एक बहुत लंबा समय है, लेकिन ये जो खबर हम आपको बताने जा रहे हैं, वो वाकई चमतकार है, एक सो अठाइस घंटे के बाद भी एक दो महीने का बच्चा मलबे से जिन्दा मिला, वो भी मुस्कुराता हुआ, इसे और जब उसे एक सो अठाइस घंटे के बाद निकाला गया, यानि चार दिन के बाद, तो वो जीवित मिला, इस बच्चे का वीडियो इस वक्त वाइरल है, जिसमें वो उस व्यक्ती की उंगली चूस रहा है, जिसने उसे गोद मेले रखा है, इसे पहले NDRF की टीम ने तु NDRF के जवानों ने तुर्की सेना के जवानों के साथ गांजया टेप रांत के नूर दगी शहर में अभियान चलाया था, NDRF के जवानों ने गुरुवार को इसी इलाके से उस बच्ची का रेस्क्यू किया, तुर्की में भुकम के करीब 128 घंटे के बाद जिस दो महीने के बच्ची को बचाया गया है, उसकी तस्वीर इस वक्त सोशल मीडिया पर घूम रही है, लोग तरह तरह के कॉमेंट कर रहे हैं, आपको जान कर हैरानी होगी कि यह बच्चा सिर्फ और सिर्फ दो महीने का है सोशल मीडिया पर वाइरल हो रहे हैं इस वीडियो में आप देख सकते हैं कि बच्चा कैसे एक टक निहार रहा है और उस शक्स की उंगली बड़े आराम से चूस रहा है जिसकी गोद में वो है तुर्की और सीरिया में विनाशकारी भूकंप में मृतकों की संख्या बढ़कर 28,000 से जादा हो गई है वही 85,000 से जादा लोग जख्मी है तुर्की मीडिया के मताबिक भूकंप के 5 दिन के बाद बचाए गए लोगों में 2 साल की एक बच्ची है 6 महिने की गर्वती महिला है 70 साल की एक महिला भी शामिल है तुर्की में भीशन भूकंप के बाद हालात बत्तर होते जा रहे हैं लाखों की संख्या में लोग बेघर हो गए हैं मलबे में अभी भी सैकडों लोगों के फसे होने की आशंका है तुर्की और सीरिया में भारत समय दुनिया भर के बचावक अभी भी इलाकों में चान बीन कर रहे हैं इस भीशन आपदा में लाखों की संख्या में लोग प्रभावित हुए हैं और उन्हें अब सहायता की सबसे जादा जरूरत है प्रभावित लोगों को आश्रे स्थलों में पहुचाया जा रहा है भारत में तुर्की के को और लिखा सबसे उपर सेंडिंग लव फ्रॉम इंडिया इस लेटर में आगे कहा गया है कि तुर्की के सभी लोगों को हमारा साधर परणाम अभी दो दिन पहले तुर्की में आई प्राकृतिक आपदा में जान माल के नुकसान को लेकर हम सब बेहच चिंतित हैं हम सभी भारतिय संकट के इस घड़ी में तुर्की के साथ दुख में खड़े हैं भगवान तुर्की पर खृपा करें और उसे इस मुसीबत से निपटने की हिम्मतें इस पत्र पर कुल्दीप अमर्जीत सुखदेव और गौरव के दस्तखत हैं तुर्की के राजदूत के फिरात स तुनेल ने इस पोस्ट के कैप्शन में लिखा है कि कभी-कभी शब्दों का अर्थ शब्द कोश में उनके अर्थ से कहीं जादा गहरा होता है जैसा की एक भारते परिवार ग्वारा कमबलदान शेर किये जाने के बाद से इस पोस्ट को बहुत सारे लोग देख चुके हैं और बहुत सारे लाइक्स मिल चुके हैं सोशल मीडिया यूजर्स ने बड़े पैमाने पर इस नेक काम की साराना की है और भुकम से बचे लोगों की भलाई के लिए हारदिक शुकामनाओं के साथ कई टिप पढ़ियां की एक यूजर ने लिखा तुर्की की लोगों के लिए तहे दिल से शुक्रिया और प्यार अगर आप ये वीडियो यूट्यूब पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें अगर आप फेस्बुक पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें